Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में सीखेंगे प्रतिशत निकालना, ठीक है। प्रतिशत का सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो है आज का, क्योंकि यहीं से प्रतिशत स्टार्ट होता है आपका। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है आपका प्रतिशत। देखिए प्रतिशत का मतलब क्या होता है, प्रतिशत का मतलब क्या होता है दोस्तों, प्रति प्लस शत, ठीक है। इसको दो भागों में तोड़ते हैं तो प्रति का मतलब क्या होता है दोस्तों, प्रत्येक। आप प्रति का मतलब समझेंगे तो क्या होता है प्रत्येक, और शत का मतलब क्या होता है सौ, मतलब प्रत्येक सौ पर प्रतिशत निकलता है, ठीक है दोस्तों, समझ में आ गई बात। और प्रतिशत का जो आपका साइन होता है वो इस तरह का होता है, क्लियर है। ये आपका साइन होता है, प्रतिशत का चिन्ह होता है। ये समझ में आ गई बात। प्रतिशत बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूं दोस्तों मैं आपको, जहां से प्रतिशत स्टार्ट होता है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या कहना है। जैसे मान लीजिए ये क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं, आपके पास दोस्तों बीस रुपये हैं, ठीक है। आपके पास कितने हैं दोस्तों, बीस रुपये हैं, और आपसे कह दिया जाए कि इस बीस रुपये का दस परसेंट आप दूसरे व्यक्ति को दे दो, ठीक है। बीस रुपये का दस प्रतिशत दूसरे व्यक्ति को दे दो, दूसरे व्यक्ति को दे दो, ये मैंने आपसे कह दिया, ठीक है। आपके पास कितने रुपए हैं, बीस रुपए हैं, और मैंने कहा इस बीस रुपए का आप दस परसेंट दूसरे व्यक्ति को दे दो, तो बीस रुपए में से कितने रुपए आपको देने हैं, दस परसेंट कह रहा है तो दोस्तों दस रुपए नहीं देने, आपको देने हैं दस परसेंट। तो बीस रुपए का दस परसेंट निकालेंगे आप, और वो कितना होगा वो देना है आपको। आपके पास दोस्तों कितने रुपए हैं, बीस रुपए हैं, बीस रुपए का दस परसेंट देना है आपको दूसरे व्यक्ति को, तो बीस रुपए का क्या करेंगे दोस्तों, दस परसेंट निकालेंगे। का का मतलब होता है मल्टीप्लाई, और दस की बात हुई है दस लिखेंगे, इस परसेंट का मतलब होता है बटे में सौ, ये याद रखना। परसेंट का मतलब क्या होता है दोस्तों, बटे में सौ। परसेंट साथ में दिया गया है तो परसेंट को हमेशा कहां लिखेंगे, बटे में। क्लियर है। एक जीरो से ये एक जीरो कट गया, ये वाले जीरो से ये वाला जीरो कट गया, दो मल्टीप्लाई एक, तो दो का मल्टीप्लाई एक से करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो रुपये हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, आपसे क्या कहा था, बीस रुपये का दस परसेंट दूसरे व्यक्ति को दे दो, तो कितने व्यक्ति को आपको दूसरे व्यक्ति को कितने रुपए देने हैं, दो रुपए देने हैं। दस परसेंट कहा गया था तो दस परसेंट का मतलब कितने रुपए देने हैं आपको दूसरे व्यक्ति को, दो रुपए देने हैं। बीस रुपए में से दूसरे व्यक्ति को कितने देने हैं आपको, दो रुपए देने हैं। समझ में आई दोस्तों बात। इसी तरीके से प्रतिशत निकाला जाता है। आगे देखेंगे और अच्छे तरीके से क्लियर होगा, ठीक है दोस्तों।
अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है, 100 का 30% निकालिए। आपके पास 100 रुपये हैं और उसका आपको 30% निकालना है। मान लीजिए 100 रुपये का 30% आपको किसी को देना है निकाल के, तो कितने रुपए हैं दोस्तों, 100 रुपये हैं, 100 लिखेंगे। का का मतलब होता है मल्टीप्लाई, 30% की बात हुई है तो 30 लिखेंगे। और मैंने क्या बताया दोस्तों, परसेंट का मतलब क्या होता है, बटे में 100। तो परसेंट दिखाई देगा तो इसे क्या लिखेंगे, बटे में 100 लिख देंगे। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो ये कट गया, ये वाले जीरो से ये वाला कट गया, 10 बचा 3 बचा, 10 का मल्टीप्लाई 3 से कर दो, कितना हो जाएगा, 30 रुपये हो जाएगा। तो 100 रुपये का 30% निकालना था, कितना हो गया, 30 रुपये हो गया। मान लीजिए 100 रुपये का 30% आपको किसी को देना था तो कितना देना है आपको, 30 रुपया देना है। अब बड़ी संख्या का देख लीजिए, यहाँ पर 5000 रुपये की बात कर रहा है कि 5000 का 5% कितना होगा, क्लियर है। तो जो आपको दिया जाए वो लिख लेना है। जितने परसेंट की बात होगी, का का मतलब दोस्तों मल्टीप्लाई होता है, जितने परसेंट की बात होगी वो परसेंट लिखेंगे। और परसेंट का मतलब क्या होता है, हमेशा बट्टे में 100 होता है। यहाँ पर परसेंट दिया गया है तो 5 ऊपर लिखना है, ये परसेंट हमेशा बट्टे में 100 होता है। तो दो जीरो से आपके दोस्तों ये वाले दो जीरो कट जाएंगे। 5 का मल्टीप्लाई 5 से कर दो, कितना हो जाएगा 25, और एक ही जीरो बचा था इसे जोड़ेंगे 250। तो 5000 का 5% कितना होगा, 250 रुपये होगा। मान लीजिए 5000 का 5% आपको किसी को देना था तो 250 रुपये देना था। मान लीजिए 5000 की चीज़ पर 5% की आपको छूट देनी थी तो कितने की छूट देनी है, 250 रुपये की छूट देनी है। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात? उम्मीद करता हूं सबकी समझ में बहुत अच्छे तरीके से आ रहा होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहा गया है आपसे, यहां पर कहा गया है कि प्रतिशत को भिन्न में बदलना है। जैसे यहां पर 10% दिया गया है, इसको भिन्न के रूप में लिखिए। 25% दिया गया है, इसको भी भिन्न में बदलिए। और 33 सही 1/3% दिया गया है, इसको भी भिन्न में बदलिए। ठीक है, तो देखिए कैसे भिन्न में बदलते हैं। यहाँ पर क्या दिया गया है, 10, तो 10 को क्या करेंगे, ऊपर लिखेंगे हमेशा, और इसके साथ में परसेंट दिया गया तो मैंने क्या बताया, परसेंट का मतलब बटे में 100 होता है। ठीक है, एक जीरो से ये एक जीरो कट गया, ऊपर कितना बचा एक, नीचे कितना बचा 10, तो एक बट्टे दस हो गया इसका भिन्न। इसका भिन्न का रूप कितना हो गया दोस्तों, एक बट्टे दस हो गया। तो 10% को भिन्न में कैसे लिख सकते हैं, एक बट्टे दस। अब यहाँ पर देखिए 25% आपको दिया गया है, तो 25% को भिन्न में बदलना है तो 25 लिखिए, और इसके साथ में परसेंट है, परसेंट का मतलब क्या होता है, बटे में 100 होता है। इसे कटाओ, 25 से कटेगा एक बार, ये 25 से कटेगा चार बार, तो इसका भिन्न का रूप कितना हो गया, एक बट्टे चार हो गया। इसको भी दोस्तों भिन्न में बदल दिया। अब 33 सही एक बट्टे तीन दिया गया है, ये आपको कंफ्यूज करता है कि इसको कैसे बदलेंगे, लेकिन दोस्तों इसको भी इसी तरीके से बदलेंगे। देखिए कैसे बदलेंगे। यहाँ पर 33 सही एक बट्टे तीन दिया गया है, कोई बात नहीं, 3 का मल्टीप्लाई 33 में करोगे कितना हो जाएगा, 99 हो जाएगा। तैंतीस तिहाई निन्यानवे, निन्यानवे में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा 100, ऊपर कितना हो जाएगा दोस्तों सौ, बटे में कितना रहेगा ये तीन रहेगा और ये आपका प्रतिशत का साइन रहेगा। क्लियर है। आगे देखिए ऊपर कितना है दोस्तों सौ है, बटे में कितना है ये तीन है, और इस प्रतिशत का मतलब क्या होता है दोस्तों, बटे में सौ होता है, तो बटे में ये सौ आ जाएगा। क्लियर है, सौ आ गया। अब देखिए यहाँ पर ये सौ से ये सौ कट जाएगा, ऊपर कितना बचेगा एक, नीचे कितना बचेगा तीन। तो तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट का मान कितना होता है भिन्न में, एक बट्टे तीन होता है। ये इसका भिन्न का रूप हो गया। क्लियर दोस्तों, ये आपको दिक्कत करता था कि सर एक बट्टे तीन कैसे हो जाता है, तो इस तरीके से ये हो जाता है। क्लियर दोस्तों, अब देखेंगे भिन्न को प्रतिशत में बदलना, भिन्न को प्रतिशत में बदलना सीखेंगे दोस्तों। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दो बट्टे पाँच को प्रतिशत में बदलें। हमें क्या करना है, भिन्न को प्रतिशत में बदलना है। कोई बात नहीं, बड़ी आसानी से बदल लेंगे। क्या दे रखा है दोस्तों, दो बट्टे पाँच, तो आप यहाँ पर दो बट्टे पाँच को लिख लिए। हमेशा याद रखना, कभी भी आपको प्रतिशत में बदलना हो कोई भी चीज़, ठीक है, तो उसे क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था, प्रतिशत का चिन्ह क्या होता है दोस्तों, ये वाला होता है, और प्रतिशत का मतलब क्या होता है दोस्तों, सौ होता है, पहले ही बताया था, ठीक है। प्रतिशत का मतलब क्या होता है, सौ। तो हमेशा याद रखना, किसी भी चीज़ को आप प्रतिशत में बदलें, कोई भी चीज़ हो उसे अगर आपको प्रतिशत में बदलना है तो सौ से मल्टीप्लाई कर देना है, चाहे किसी भी चीज़ को बदलें आप, रुपया, पैसा, कॉपी, किताब, किसी भी चीज़ को प्रतिशत में बदलेंगे तो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब सौ से मल्टीप्लाई हो गया, पाँच से सौ कितनी बारी कटेगा, बीस बार, दो का मल्टीप्लाई बीस में होगा, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका चालीस परसेंट। बदल गया दोस्तों, दो बट्टे पाँच को प्रतिशत में बदलना था, कितना हो गया चालीस परसेंट। आगे एक और क्वेश्चन है, कह रहा है तीन बट्टे चार को प्रतिशत में बदलें, तो क्या है दोस्तों आपका तीन बट्टे चार है। प्रतिशत में अगर किसी चीज को बदलना है तो क्या करना है, सौ से मल्टीप्लाई कर देना है। चार से काटो, कितनी बार कटेगा सौ, पच्चीस बार, तीन का पच्चीस से मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पचहत्तर परसेंट। तो हमने क्या किया, भिन्न को भी प्रतिशत में बदलना सीख लिया। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, अगर कोई डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा दोस्तों। धन्यवाद।